Friends, स्वागत है आपके अपने चैनल यूट्यूब Art Guru में। Friends, आज हम इस video में कुछ परेशान साथियों को डिग्री एवं डिप्लोमा संबंधी फॉर्म में आ रही परेशानी को दूर करने का प्रयास करूंगा, क्योंकि आप लोगों का कमेंट काफ़ी आ रहा है कि सर बताएं कि मेरे पास ये प्रमाण पत्र है, क्या मैं फॉर्म भर सकता हूं कि नहीं। तो आज हम इस video में आपके प्रॉब्लम्स एवं tgt syllabus को लेकर आया हूं। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि प्रयागराज न्यूज़पेपर में दिया गया कि इस फॉर्म में कोई भी त्रुटि है तो या होती है उसका संशोधन नहीं होगा, यानी संशोधन का मौका नहीं मिलेगा। इसलिए आप लोग फॉर्म को अच्छी तरह से समझकर भरें। दूसरी बात यह है कि एज को लेकर तो आपकी उम्र की जो गणना की जाएगी वह 1 जुलाई 2020 से आपकी उम्र 21 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। अधिकतम आयु आपकी सीमा जो है रिटायरमेंट तक चल जाएगी। तीसरी बात, जो कैंडिडेट का अंतिम वर्ष या डिग्री, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट नहीं मिल पाया है वह 30 नवंबर 2020 फॉर्म भरने की अंतिम तारीख तक मिल जाती है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, भर सकते हैं। Friends, अब आइए देखते हैं लोगों के कमेंट पर बात करते हैं। जैसे नंबर 1 दिया है B F A, M F A, B A drawing painting है, क्या मैं टीजीटी का फॉर्म भर सकता हूँ? तो friends, B F A, M F A, B A drawing एवं पेंटिंग से आप डिग्री लिए हैं परंतु आपके पास इंटर प्राविधिक कला नहीं है तो आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं। यहाँ, यहाँ एक बात यह है, महिला के लिए अगर महिला प्राविधिक कला की जगह अगर इंटर में आलेखन कला यानी डिजाइन आर्ट से इंटर की है तो अपने वर्ग यानी महिला वर्ग में वो फॉर्म भर सकती है, लेकिन पुरुष वर्ग में नहीं, क्योंकि पुरुष वर्ग में भरने के लिए आपको, आ, महिला के लिए प्राविधिक कला अनिवार्य है। एक चीज़ यहाँ और बताना चाहूँगा कि जो कैंडिडेट बीए ड्राइंग एवं पेंटिंग से है और इंटर में प्राविधिक कला है तो वो पीजीटी का फॉर्म भर सकता है। बीए ड्राइंग एवं पेंटिंग से है और इंटर में प्राविधिक कला है तो वो पीजीटी का फॉर्म भर सकता है, चाहे महिला कैंडिडेट हो चाहे पुरुष कैंडिडेट। नंबर दो में मेरे पास इंटर प्राविधिक कला का प्रमाण पत्र है लेकिन स्नातक नहीं हूँ, क्या टीजीटी कला का फॉर्म भर सकता हूँ? तो Friends, मैं बताना चाहूँगा कि इंटर प्राविधिक कला केवल से आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं। आपके लिए स्नातक किसी भी स्ट्रीम जैसे बीए, बीएससी, बीकॉम यानी किसी भी सब्जेक्ट के साथ स्नातक होना ज़रूरी है। कमेंट तीन में आलेखन कला से इंटर पास हूँ, क्या टीजीटी का फॉर्म भर सकता हूँ? तो महिला स्नातक किसी भी विषय के साथ स्नातक है और इंटर में आलेखन कला यानी डिजाइन आर्ट है तो वह महिला वर्ग में फॉर्म भर सकती है, परंतु पुरुष वर्ग में नहीं। नंबर चार, मेरे पास आईजीडी बॉम्बे का डिप्लोमा है, क्या मैं टीजीटी का फॉर्म भर सकता हूँ? तो आप केवल आईजीडी बॉम्बे डिप्लोमा से टीजीटी का फॉर्म नहीं भर सकते हैं। आप किसी विषय के साथ स्नातक, पहली बात तो स्नातक होना चाहिए। इसके साथ अगर आपके पास हाई स्कूल में प्राविधिक कला का प्रमाण पत्र है तो आप टीजीटी का फॉर्म भर सकते हैं। पाँच, मैं अन्य प्रदेश से हूँ, टीजीटी कला का फॉर्म भर सकता हूँ? तो Friends, आप किसी भी प्रदेश से हों, आपके पास फॉर्म भरने की योग्यता है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। Friends, आइए अब प्रशिक्षित स्नातक यानी टीजीटी विषय कला का syllabus देखते हैं। भारत के प्रागैतिहासिक कला केंद्र जैसे मिर्जापुर, भीमबेटका, रायगढ़, बादा, पंचमढ़ी, होशंगाबाद आदि कला केंद्रों को आपको बारीकी से पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद सिंधु घाटी की सभ्यता की कला, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, भारतीय चित्रकला के छह अंग, फिर जैसे जोगीमारा, अजंता, बाघ, बादामी, एलोरा, सित्तनवासल आदि के भित्ति चित्र, भारतीय लघु चित्रकला जैसे चैन, जैन, पाल, अपभ्रंश को बारीकी से आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद राजस्थानी शैली, राजस्थानी शैली में बूंदी, कोटा, किशनगढ़, जयपुर इत्यादि आपको पढ़ना पड़ेगा। इसकी विशेषताएँ पढ़ना पड़ेगा, उपशैलियाँ भी पढ़नी पड़ेगी और इसमें मेवाड़ शैली, मारवाड़ शैली, ये सब शैली, पूरी अलवर शैली से लेकर के पूरा इसके अलंकारिकता, प्राकृतिक सौंदर्य, ये सब चीज़ों को आपके इसमें ये धार्मिक ग्रंथ, रोमान, तमाम चीज़ों को इसमें से पूरा पढ़ना पड़ेगा।
इसके बाद आपका मुग़ल शैली, मुग़ल शैली से अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, इन सबसे आपको पूरा पढ़ने पड़ेगा कि अकबर कालीन जो चित्रकला है उसके बारे में, अकबर काल के चित्रकार बसावन, ख्वाजा अब्दुल समद, दसवंत मनोहर, फारूक बेग, मीर सैयद अली, ये सब चित्रकारों के चित्र, उनकी विशेषता, सारी चीज़ों को पढ़ना पड़ेगा। जहांगीर काल के जैसे चित्रकला में पशु पक्षी, प्रकृति प्रेम, व्यक्त चित्र, जहांगीर काल के चित्रकार जैसे अबुल हसन मनोहर, बिशन दास, मंसूर, मोहम्मद नादिर, आकारीजा, ये सब आपको पूर्ण रूप से पढ़ना पड़ेगा। इसमें थोड़ा बहुत दक्षिणी शैली का भी आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके आगे जो है आपको कांगड़ा पहाड़ी शैली, पहाड़ी शैली में कांगड़ा, बसौली और इसमें जो है उस समय के कलाकार जैसे संसार चंद, कांगड़ा शैली के चित्रों की विशेषता, नूरपुर कलम बसौली की चित्रकला, बसौली शैली के चित्रों की विशेषता, कुल्लू शैली इनकी विशेषता, ये तमाम चीज़ को आपको पूर्ण रूप से आपको तैयारी करनी पड़ेगी। बंगाल शैली और उसके कलाकार जैसे अवनींद्रनाथ ठाकुर, नंदलाल बोस, आसित कुमार हलदार, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। Yamini Rai, Amrita cell Shergill, N S Bendre, K K Hebbar, K S Kulkarni, M F Husain, K H Ara आदि। लेकिन मित्रों, पिछली बार syllabus इतना दिया है नाम, इसके बावजूद समकालीन आधुनिक कलाकार के नए कलाकारों से बहुत क्वेश्चंस बना दिया था, तो आपको जहाँ जहाँ मिले नए कलाकारों के आपको पढ़ना पड़ेगा। और इस बार आप नए कलाकार के साथ साथ जो इतर जैसे छापा कला है, पाश्चात्य कला में थोड़ा बहुत जो फेमस फेमस कलाकार हैं उनकी कृत, उनके बारे में आप थोड़ा सरसरी निगाह से पढ़ लीजिए, रट लीजिए उनकी कृतियों को। अब इसके बाद कला के तत्व जैसे रेखा, आकार, वर्ण, तान, पोत, अंतराल, चित्र संयोजन के सिद्धांत जैसे सहयोग, सामंजस्य, संतुलन, प्रभाविता, लय, अनुपात, परिप्रेक्ष्य और उसका चित्रकला में महत्व। इसमें आपको रंग रूप सब पढ़ना पड़ेगा, रंग भी पढ़ना पड़ेगा। वर्ण ये दिया है, आकार, वर्ण, तान, पोत, तो इसमें आपको Friends सबको पढ़ना पड़ेगा।
तो Friends, इन सभी चैप्टरों पे मैंने video बना दी है। हालांकि video मैंने कोई अच्छे इंस्ट्रूमेंट और बहुत अच्छे तरह से नहीं बनाए हूँ, लेकिन जो भी बनाया हूँ मैटर उसमें भरपूर दिया हूँ। तो आप उनको एक बार अवश्य देखिए, अगर आपका इच्छा करे तो उसको देख लीजिए, लेकिन किताब पहले पढ़ करके तब इस video को देखिएगा। हमने जो वीडियो बनाई है उसमें तीन चार किताबों का मैटर दिया है। आपको समझ में आए तो ठीक है, नहीं समझ में आता है तो आप जो किताब है किताब का अध्ययन अच्छे तरह से कीजिए। Friends, काफ़ी दिनों के बाद ये वैकेंसी आई है, आप तैयारी में लग जाइए। कम से कम छः घंटे अवश्य पढ़िए, पढ़ने में किसी प्रकार की बहानाबाजी मत कीजिए। तो Friends, आज की video में इतना सा, फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।